ओम शांति। आज दिवाली का बहुत सुंदर त्योहार है। इसको पहले नंबर का त्योहार भी माना जाता है भारत में। सारा देश, सारे शहर जगमगाने लगते हैं। कितना सुंदर लगता है। ऊपर से यदि देखें तो पूरा शहर, पूरा जगमगाता हुआ टाउन मन को आकर्षित करता है, अंधकार दूर हो जाता है। ऐसे ही यदि हमारे चित्त का अंधकार भी दूर हो जाए, हमारा चित्त रोशन हो जाए, प्रकाशित हो जाए और सबके हो जाएँ, तो ये संसार भी जगमगा उठेगा, ये संसार स्वर्ग बन जाएगा, यहाँ सच्ची दिवाली हो जाएगी। वर्तमान संसार दुखों से भरा, अज्ञान अंधकार से भरा, गंदगी से भरा, मनोविकारों से भरा हुआ है। भगवान ने इसको रौरव नर्क कहा है। हमें अपनी आत्म ज्योति जगाकर इसे पुनः स्वर्ग में बदलना है। तो आज हम सारा दिन एक संकल्प रखेंगे, मैं आत्मा हूँ और मेरी ज्योति इतनी जग जल रही है, इतनी ऊंची उसकी लौ उठ गई है कि उसका प्रकाश दूर दूर तक फैल रहा है। हमारे चित्त में कोई भी चीज, कोई अवगुण, कोई बुरा संस्कार, कोई विकार ऐसा हो जो हमारी इस ज्योति को मंद करता हो, आज उस पर भी हम बहुत ध्यान देंगे, क्योंकि हमारी ज्योति जगने से अनेकों की ज्योति जगेगी। हम सृष्टि के आधार मूर्त हैं और ऐसी कोई चीज हमारे अंदर है जो बार बार हमारी ज्योति को मलिन करती है, उसकी लौ को मंद करती है, उसे हम हटाएंगे आज अपने जीवन से। इस पर विशेष ध्यान देंगे। आज का त्योहार आत्मज्योति जगाने का, परमात्मा से नाता जोड़कर अपने को पूरी तरह से एनलाइटेंड एंड डिलाइटफुल करने का है, बहुत आनंदित करने का है। तो हम इस पर बहुत ध्यान देंगे। वो सुंदर स्वर्ग का स्वर्णिम समय आ रहा है जब हम सच्ची दिवाली मनाएंगे। दिवाली का त्योहार वास्तव में सतयुग के उस दिन से शुरू होता है जब सतयुग के पहले विश्व महाराजन श्री लक्ष्मी और श्री नारायण तख्त नशीन होते हैं। सारा ही देश भारत उस समय बहुत धूमधाम से खुशियां मनाता है। एक पर्व हो जाता है सुंदर, उसको दिवाली कहा जाता है और वो कंटिन्यू होती है। कोरोनो, कोरोनेशन डे यानी राज तिलक समारोह दिवस के रूप में वो हर वर्ष मनाया जाता रहता है। और द्वापर से वही इस तरह शुरू हो जाता है कि दीपदान किया जाता है, दीप जलाए जाते हैं, लोग लक्ष्मी का आह्वान करते हैं।
हम सभी को इससे प्रेरणा लेनी है कि हमें स्वयं लक्ष्मी बन जाना है। नारायण तो हमारे पास आकर खड़े हो ही जाएंगे। हम लक्ष्मी स्वरूपा बने, हम धन की देवी बने, और इसका आधार है कि हम ज्ञान धन की देवी और देवता बन जाएं। ज्ञान धन ही स्थूल धन को, स्थूल वैभव को आकर्षित करता है। तो ये धन भी हम बहुत इकट्ठा कर लें। पूजा पाठ तो आज होगी, बहुत ज़्यादा इन सब चीज़ों की होती है जो धन दान से स-, के निमित्त बनते हैं, लेकिन हम तो पूजनीय आत्माएं हैं, अपने पूजनीय स्वरूप को हम इमर्ज करके रखेंगे। तो आज जैसे दिवाली पर बड़े दीपक से छोटे दीपकों को जलाया जाता है, हम अपना कनेक्शन निरंतर महाज्योति से लगाए रखेंगे ताकि उसकी ज्योति हम में आती जाए, हम में समाती जाए और हमारी ज्योति तेजी से ऊंची उठती जाए। तो आज का दिन बहुत ही खुशियों का दिन है हम ब्रह्मावत्सों के लिए। तो सच्ची दिवाली उस दिन हो गई थी जब हमारा परमात्म मिलन हुआ। वो पहला दिन हमारे लिए सच्ची दिवाली था और हम रोज ही परमात्म मिलन के सुख के द्वारा अपनी आत्म ज्योति की ज्योति को बढ़ाते रहते हैं और स्वयं को प्रकाशित करते रहते हैं। हमारा जीवन तो सुखों से संपन्न हो गया है। हम बहुत सुखी रहें, हम आनंद में अपने जीवन को बिताएं, हमारा चित्त सदा प्रकाशित रहे। यही हमारी इस श्रेष्ठ पर्व पर सभी ब्रह्मावत्सों के लिए शुभकामनाएं हैं। ओम शांति।